कालका पिंजौर शहर के लिए लोकल रूट्स की बसें सर्विस कम होने से लोग परेशान हैं। विधानसभा कालका में बसों की कमी दूर करने की मांग कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने हरियाणा सरकार से की है। कालका हलके से कांग्रेस विधायक प्रदीप चौधरी ने मंगलवार को बताया कि आज के मौजूदा समय में कालका हलके के लोगों को लोकल रूट्स तक ही सीमित रखा जा रहा है, जबकि लोकल रूट्स की बस सर्विस भी कम है और यहाँ भी रोज़ के यात्रियों को दिक्कतें झेलनी पड़ रही है। इसलिए सरकार पूरी विधानसभा कालका में बसों की कमी को दूर करे, क्योंकि पंचकुला से नारायणगढ़ और रायपुरनी से अम्बाला के लिए सरकारी बसों की कमी से लोग जूझ रहे हैं। कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि लॉन्ग रूट्स के अलावा गाँव को और शहरों को जोड़ने वाली बसें भी नाममात्र हैं। उन्होंने कहा कि कालका बस स्टैंड पर हिमाचल से आने वाली लॉन्ग रूट्स की बसें बाईपास से निकल जाती हैं, जिसकी वजह से यात्री बस स्टैंड पर परेशान रहते हैं। यदि लंबे रूट्स की बसें बस स्टैंड कालका नहीं आ सकती है तो कम से कम बाईपास पर यात्रियों के लिए एक स्थायी बस स्टॉपेज और ऑटो स्टॉपेज बनाया जाए, ताकि यात्री ये समझ पाएँ कि लंबे रूट की और अन्य स्थानों के लिए वहाँ से बस पकड़ सकते हैं। इसके अलावा सभी राज्यों की बसों को वहाँ बस रोकने की हिदायत जारी की जाए। उन्होंने कहा कि कालका हलके से सभी यात्री परेशान हैं। पिंजौर कालका परवाणु बाईपास पर भी स्टॉपेज नहीं होने पर वहाँ पर बसें नहीं रुकती हैं। यात्रियों को घंटों तक बसों का इंतज़ार करना पड़ता है। वहीं कालका पिंजौर से लोकल रूट्स की बसें चंडीगढ़ के लिए नहीं हैं। इसी तरह कालका से अम्बाला के लिए शाम के समय भी बसें नहीं मिलती हैं। ना ही अम्बाला से कालका के लिए कोई बसें शाम को चलती है, जिस कारण लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। हरियाणा सरकार से मांग की गई है कि कालका हलके की ओर भी ध्यान दिया जाए।